Hello everyone, good morning all of you. मैं शिवम चौधरी आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। हम लोग देख रहे हैं UNIT 7 LECTURE 7। इसमें हम लोग देखेंगे construction of signal flow graph from block diagram. Block diagram आपको दिया रहेगा, उससे आपको क्या करना है, सिग्नल फ्लो ग्राफ को बनाना है। तो उसके लिए कुछ रूल है, उसको आपको देखने का ज़रूरत है, उसको आपको समझने का ज़रूरी है। तो रूल 1 कह रहा है all variable summing points and take up point are represented by node. जितना भी वेरिएबल है, समिंग पॉइंट है और टेकअप पॉइंट है, उसको हम लोग नोड्स, नोड से डिनोट करते हैं सिग्नल फ्लो ग्राफ बनाने के लिए। तो ये आपका रूल 1 है। रूल 2 आपको कह रहा है if a summing point is placed before a take up point in the direction of signal flow, in such case represent the summing point and take up point by a single node. जब आपका समिंग पॉइंट जो होगा प्लेस्ड होगा before take up point, means take up point से पहले आपका समिंग पॉइंट रहेगा in the direction of signal flow graph के डायरेक्शन में, तो उस केस में क्या होता है, समिंग पॉइंट और टेकअप पॉइंट के लिए हम लोग सिंगल नोड का यूज करते हैं। जब आपका समिंग पॉइंट होगा टेकअप पॉइंट से पहले, तो हम लोग सिंगल नोड से टेकअप पॉइंट और समिंग पॉइंट के लिए सिंगल नोड का यूज करते हैं। नेक्स्ट कह रहा है आपका रूल, नेक्स्ट कह रहा है if a summing point is placed after a take-up point in the direction of signal flow, in such case represent the summing point and take-up point by separate node connected by the branch having transmittance unity. जब आपका समिंग पॉइंट जो है क्या होता है, टेकअप पॉइंट के बाद आता है, placed after a take up point, take up point के बाद आता है, तो उस केस में हम लोग क्या करते हैं, समिंग पॉइंट को और टेकअप पॉइंट को हम लोग अलग-अलग सेपरेट नोड से डिनोट करते हैं और आपका उसका जो ब्रांच होता है उसका ट्रांसमिटेंस क्या होता है, यूनिटी मीन्स 1 होता है। तो जब हम लोग समिंग पॉइंट आपका रहेगा टेकअप पॉइंट के बाद, तो दोनों को हम लोग सेपरेट नोड से डिनोट करेंगे। जब आपका summing point take up point से पहले रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे, समिंग पॉइंट और टेकअप पॉइंट के लिए सिंगल नोड का यूज करेंगे। और एक चीज़ और है, all variable summing point and take up point are represented by nodes. जितना भी आपका वेरिएबल है, समिंग पॉइंट है और टेकअप पॉइंट को हम लोग नोड्स से डिनोट करते हैं। तो ये तीनों रूल को आप दिमाग में रखिए, उसके बाद आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए ये आपका क्वेश्चन है, ये आपका block diagram दिया हुआ है। अब यहाँ से block diagram से आपको क्या करना है, सिग्नल फ्लो ग्राफ को बनाना है। तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे जो नोड्स कितना होगा। तो देखिए एक समिंग पॉइंट ये है, इसके लिए एक नोड हो जाएगा, एक समिंग पॉइंट इसके लिए नोड हो जाएगा। फिर देखिए एक आपका क्या है, ये टेकअप पॉइंट के लिए नोड हो जाएगा, तो नोड 3। अब देखिए ये जो है टेकअप पॉइंट क्या है, समिंग पॉइंट के बाद है। तो जब हम लोग अभी पढ़े हैं, जब टेकअप पॉइंट क्या होता है, समिंग पॉइंट के बाद आता है या समिंग पॉइंट पहले होता है टेकअप पॉइंट के, तो दोनों के लिए हम लोग क्या करते हैं, सिंगल नोड का यूज करते हैं। तो यहाँ ये समिंग पॉइंट और टेकअप पॉइंट के लिए क्या हो जाएगा, सिंगल हो जाएगा। तो ये आपका हो गया नोड 4।
तो टोटल नोड कितना हो गया? चार। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले नोड बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये आपका क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे ये आर हो गया, यहाँ हम लोग आर दे दिए, यहाँ लास्ट में सी हो गया। अब देखिए नोड कितना है, चार है, one two three four, one two three four, हम लोग चार नोड दे दिए, एक इसके लिए, ये ये ये, इसके लिए हम लोग चार नोड दे दिए। अब देखिए कौन सा ब्रांच, कौन सा ट्रांसफर फंक्शन कहाँ से कनेक्टेड है। तो देखिए नोड वन और नोड टू के बीच में एक आपका क्या है, ब्लॉक है जी वन। तो नोड वन और नोड टू के ब्लॉक में आपका हो गया, ये आपका ब्लॉक जी वन हो गया, जी वन को हम लोग दिखा दिए। नोड टू और नोड थ्री के बीच में क्या हो जाएगा, जी टू है, तो यहाँ पे टू और थ्री के बीच में जी टू हो गया। फिर आपका थ्री और फोर के बीच में कुछ नहीं दिया है तो वन होगा, तो यहाँ पे हम लोग वन दे दिए। अब देखिए नोड वन से क्या हुआ है, एक आपका, एक आपका ब्रांच गया है, जो कहाँ पे गया है, ये आपका टेकअप पॉइंट वाला जो ब्रांच है, ये जो आपका ब्रांच है, ये आपका एक गया है। तो ये कहाँ पे है, जी फोर आपका है, कहाँ पे आके आया है, ये नोड फोर के पास आया है। तो यहाँ पे देखिए नोड वन से एक आपका गया है, ये ब्लॉक को हम लोग दिखा दिए जी फोर, डायरेक्शन भी हम लोग देंगे, जिस डायरेक्शन में जाएगा उसी डायरेक्शन में, तो जी फोर और यहाँ नोड फोर के पास आ गया। यहाँ पे देखिए थ्री से टू में जा रहा है, तो यहाँ पे हम लोग थ्री से टू में गया, जिसकी डायरेक्शन भी हम लोग थ्री से टू दिखा रहे हैं, जो कि जी थ्री हो गया आपका, जो यहाँ पे जी थ्री है तो ये जी थ्री हो गया, यहाँ जी टू है। यहाँ पे देखिए नोड फोर से नोड वन में आ रहा है, जो कि जी फाइव है, और क्या है, निगेटिव फीडबैक बन रहा है, तो यहाँ पे फोर से आपका वन में आ गया, जो कि आपका फोर से वन में आ गया, जो कि आपका माइनस जी फाइव है। तो देखिए इस तरह से हम लोग क्या किए, ब्लॉक, ये इसका इक्विवेलेंट हो गया सिग्नल फ्लो ग्राफ में। हम लोग block diagram से सिग्नल फ्लो ग्राफ बना लिए। तो सबसे पहले हम लोग नोड को रिप्रेजेंट कर लिए, वन टू थ्री फोर, चार आपका नोड है, तो चार हम लोग नोड कर लिए। अब हमको क्या करना है, यहाँ पे चारों नोड को हम लोग सबसे पहले वन टू थ्री फोर लिख लिए, यहाँ इनपुट यहाँ आउटपुट। फिर हम लोग देखेंगे यहाँ से देखिए एक नोड वन से जो है आपका जी फोर गया है, जो कि कहाँ फोर नोड के, फोर नोड के पास है, तो वन से फोर में गया। फिर यहाँ पे देखिए वन से टू के बीच में जी वन है ब्लॉक, तो वन से टू के बीच में जी वन दे दिए। यहाँ पे टू से थ्री के बीच में फिर जी टू है, तो टू से थ्री के बीच में जी टू दे दिए। फिर थ्री से फोर के बीच में कुछ नहीं है एक, तो हम लोग वन देते हैं, वन दे दिए। फिर देखिए थ्री से टू में आया है, तो थ्री से टू में आया है, डायरेक्शन भी देखिए तो ये जी थ्री हो गया। फिर यहाँ से फोर से वन में आया है, निगेटिव फीडबैक है, तो ये क्या हो जाएगा माइनस जी फाइव, तो यहाँ पे फोर से वन में आया है, डायरेक्शन भी देखिए माइनस जी फाइव हो गया। तो ये क्या हो गया, ये block diagram का इक्विवेलेंट आपका सिग्नल फ्लो ग्राफ हो गया। तो क्वेश्चन में आपको block diagram भी दे सकता है और बोल सकता है आपको सिग्नल फ्लो ग्राफ को बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, block diagram को सिग्नल फ्लो ग्राफ में रिप्रेजेंट कर लेंगे और उसके बाद हम लोग मैसन गेन फार्मूला का यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो मैसन गेन फार्मूला को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे। Thank you.